विचार और सोच तनाव मुक्त जीवन की कुंजी श्री भगवत द्वारा लिखी गई। हम सबको अपने जीवन में कई समस्याओं का सामना करना पड़ता है। हर समस्या को दो तरह से विभाजित कर सकते हैं। समस्या का मनोवैज्ञानिक पहलू जो मन से संबंधित है, यानी आंतरिक पहलू। दूसरा, समस्या का भौतिक या बाहरी पहलू, क्योंकि पहले हमने अपनी समस्याओं को कभी इस तरह से विभाजन नहीं किया, ये हमें कुछ जटिल सा लगता है। आइए अब एक और वर्गीकरण, विचार और सोच का उपयोग करके इस समस्या का विश्लेषण करें। जिन लोगों ने इस पद्धति का उपयोग किया वह अपनी समस्याओं से बाहर आ गए और वह इस बात से भी आश्चर्यचकित हैं कि ये विधि कितनी शक्तिशाली है और आपका इस आश्चर्य की दुनिया में स्वागत है। एक घटना घटी। एक सरकारी कर्मचारी को अपने दफ्तर में एक समस्या का सामना करना पड़ा। एक मीटिंग चल रही थी और उसमें सुपीरियर भी थे। सुपीरियर सारे कर्मचारियों को भाषण दे रहे थे और मीटिंग भली भांति चल रही थी कि अचानक उस कर्मचारी का मोबाइल फ़ोन बजने लगा और उसको एहसास हुआ कि गलती से उसने फ़ोन को बिना बंद किए वह मीटिंग में आ गया। सुपीरियर बात कर रहे थे, फ़ोन की घंटी की वजह से रुक गए और खूब नाराज़ हो गए। कर्मचारी बैठक में आने से पहले मोबाइल फ़ोन का बंद करने का मूल अनुशासन का पालन न कर पाया। उसने यह एक घोर अपराध माना और स्थानांतरण या ट्रांसफ़र ऑर्डर उस कर्मचारी को थमा दिया। ये बिल्कुल सही है कि ये कर्मचारी की अवश्य एक भूल थी मोबाइल स्विच ऑफ न करने की, लेकिन उसने ये जानबूझकर नहीं किया और जैसे ही मोबाइल फ़ोन बजा उसने तुरंत बंद कर दिया। ज़्यादा से ज़्यादा ये एक मानवीय भूल, जिसे ह्यूमन एरर माना जा सकता है, निश्चित रूप से दंडनीय अपराध नहीं है।
सुपीरियर अफसर उसे एक मीमो या चेतावनी देकर छोड़ सकता था, लेकिन इस तरह की गलती के लिए इस प्रकार की सज़ा देना ऐसे तुच्छ अनुशासनात्मक मुद्दे के लिए बहुत कठोर है और अवश्य ही सीमा से परे। कर्मचारी किसी तरह से सुपीरियर अफसर से बदला लेने के बारे में सोचने लगा। उसे ये महसूस हो रहा था कि एक छोटी सी गलती के लिए बस इस हद तक उसे दंडित किया जा रहा है। वह बार बार उसी घटना के बारे में सोचता रहा। उसकी रातों की नींद भी उड़ गई क्योंकि यही विचार उसके मन में आते रहे। उसने अपने मन में तय कर लिया कि बस अब वह इसके बारे में बिल्कुल नहीं सोचेगा, लेकिन उसके मन ने इस निष्कर्ष का कोई ध्यान नहीं दिया और जिन विचारों से वह बचना चाहता था वही विचार और बल से वापस आने लगे। वह इन विचारों से प्रभावित होता ही जा रहा था। ना ही वह ठीक से खा पी रहा था या सो पा रहा था। वह मेरे पास आया और पूछा, इस समस्या का क्या समाधान है? मैंने उसे यह दृष्टिकोण दिया, आइए यह समझते हैं कि विचार क्या है और सोच क्या है। विचार स्वाभाविक रूप से अपने आप अनजाने में आता है, लेकिन सोच या सोचना एक चैतन्य और हमारे द्वारा की जाने वाली गतिविधि अपने दम पर आती है और सोचना एक विचार क्रिया है जो हम करते हैं। आइए विचार और सोच क्या अंतर है यह समझते हैं। विचार खुद ब खुद आता है, जैसे जलती हुई अगरबत्ती में धुआँ बाहर निकलता है उस तरह, जहाँ धुएँ की कई तरंगें निकलती हैं एक एक करके, वह भी धुएँ की तरह गायब हो जाता है हवा में।
अब ये समझें कि अगर हम इन विचारों पर काबू पाना चाहते हैं, फिर यह विचार सोच में बदल जाते हैं। विचार शक्तिशाली नहीं होते और वे अपने आप चले जाते हैं, लेकिन सोचना ऐसा नहीं होता। हमारे प्रयास और क्रियाएँ सीधे सोच की प्रक्रिया में शामिल होती हैं। यह विचार हमारे चारों ओर घूमते हैं अधिक तीव्रता के साथ, एक दुष्चक्र के रूप में। सोचना या सोच का प्रभाव हमारे मनोवैज्ञानिक और शारीरिक प्रणाली पर विचारों से ज़्यादा पड़ता है। विचार एकदम गायब हो जाते हैं, विचार जल्दी से गायब हो जाते हैं, लेकिन सोच हमारे पास मंडराती रहती है। विचार हमारे योगदान के कारण नए सिरे से बनते रहते हैं और आसानी से मरते नहीं। विचारों को हटाने के लिए कोई प्रदर्शन नहीं करना पड़ता। सोचना बिल्कुल अलग है। तुमने उसे अपने नियंत्रण में कर लिया है और इसमें योगदान देना शुरू कर दिया। अब आपको एक कदम पीछे हटकर अपना योगदान देना बंद करना पड़ेगा और इसे अनुमति दें स्वाभाविक रूप से बहने के लिए। अगर आप इस स्थानांतरण के विपरीत कुछ कानूनी कार्रवाई करना चाहते हो तो आपको इस कार्य योजना के बारे में सोचना शुरू करना पड़ेगा। सोच की ज़रूरत तब पड़ती है जब हमें कुछ कार्य करना हो, जैसे कि इस सज़ा के विरुद्ध कानूनी कार्यवाही करना चाहते हो, तो आपको अपने कार्य के लिए उसी योजना के बारे में सोचना पड़ेगा, जैसे एम्प्लॉय यूनियन की मदद लेनी होगी। अगर आपको इसकी कानू, कानूनी कार्यवाही नहीं करनी है तो फिर इस घटना के बारे में सोचने की कोई ज़रूरत नहीं है। अगर आप ये भी निश्चय कर लेते हैं कि मैं इसके बारे में सोचूंगा ही नहीं, तब भी इस अवांछनीय घटना के बारे में विचार तो आएगा ही। ये बिल्कुल स्वाभाविक है।
अब यह प्रश्न उठता है कि क्या हमें इन विचारों से बाहर नहीं निकलना? क्या इन विचारों से मुक्ति नहीं पानी चाहिए? हमने इन विचारों को स्वयं नहीं बनाया था। यह विचार स्वयं ही आए थे और अपने आप ही चले जाएँगे, क्योंकि प्रत्येक और हर अचेतन विचार का जीवन काल बस एक सेकंड। जैसे ही वह उठते हैं, हमें इससे छुटकारा पाने के लिए कुछ नहीं करना है। ये पर्याप्त है कि आप इसके प्राकृतिक प्रवाह में हस्तक्षेप नहीं करें और उन्हें परिवर्तित भी नहीं करें। तो फिर क्या होता है जब हम हस्तक्षेप नहीं करते, उन्हें परिवर्तित नहीं करते, जो विचार हमारे चारों ओर मंडरा रहे थे बंद हो जाएँगे। जो विचार बहुत तेज़ी से प्रवाहित हो रहे थे उनकी गति धीमी हो जाएगी। जो विचार इस घटना के बारे में आते थे बहुत कम हो जाएँगे। इस घटना के बारे में विचार जो प्रति मिनट पाँच विचारों के प्रति एक विचार पाँच मिनट में आएगा और ऐसे ही यह विचार और कमज़ोर हो जाएँगे। फिर वह तीस मिनट और फिर एक घंटे में एक बार और फिर बहुत कम मौकों पर। सरकारी कर्मचारी को बहुत लाभ मिला सोच और विचार के इस मुद्दे में इस दृष्टिकोण को समझने का। एक शादीशुदा जोड़ा इसी तरह की समस्या लेकर मेरे पास आया, लेकिन उनकी समस्या इससे अधिक गंभीर थी। उनके साथ एक बहुत ही दुखद घटना घटी थी। जो समाधान सरकारी कर्मचारी को दिया गया था, वही समाधान विवाहित जोड़े को भी दिया गया। उनके जीवन में एक बहुत दुखद घटना घटी। वास्तव में वह एक डॉक्टर थे और उनके सिर्फ 18 महीने के एकमात्र बच्चे की मृत्यु हो गई।
उन्होंने ये भी बताया कि इस सदमे से किसी तरह वह खुद तो निकल सके हैं, लेकिन उनकी पत्नी इस क्षति से अपने आप को निकाल नहीं पा रही और बारंबार इस विषय पर सोचती है। इसका असर पड़ना शुरू हो गया है। यहाँ तक कि हमने कुछ मनोवैज्ञानिकों से भी सलाह ली, लेकिन कुछ परिणाम नहीं मिला और सब व्यर्थ ही लग रहा है। अब आप से मार्गदर्शन लेने आए हैं। तकनीकी तौर से जो सरकारी कर्मचारी की समस्या की जड़ थी, वही इस जोड़े की भी। फिर मैंने उन्हें विस्तार में समझाया कि एकमात्र संतान को खोना जीवन में बहुत बड़ी क्षति है। इस बारे में दुखी विचार आना बिल्कुल स्वाभाविक है, इसमें कोई गलत बात नहीं है। लेकिन यही आपके दुख का एकमात्र कारण नहीं है और न ही हो सकता है। कोई भी इस समस्या से बाहर नहीं निकल पाएगा अगर ये समस्या का मूल कारण है। ये बार बार आने वाले विचार कसूरवार नहीं है। जब हम अचेतन मन पर सवारी करते हैं तो वह सचेत हो जाते हैं। वास्तविक समस्या विचार का रूपांतरण है, सोचने में या विचारधारा बनने में। जब हम विचारों के ऊपर सवार हो जाते हैं तो ये विचार सोच बन जाती है। जब ये विचार दुख पैदा करते हैं और उनके साथ गठबंधन किया जाता है, ये सोचकर कि कितनी दुखद घटना है। माता-पिता के लिए दुखी होना कर्तव्य नहीं है। क्या यह एक माता-पिता के बच्चे के और श्रद्धांजलि के रूप में नहीं करना चाहिए? हम इन विचारों को अधिकार दे देते हैं, जिससे हम सहमति देते हैं उन विचारों को हमारे तंत्रिका या नर्वस सिस्टम में जड़ लेने की।
परिणाम स्वरूप अलग अलग बीमारियों के लक्षण आने दिख जाते हैं। फिर हम चिंता करते हैं कि क्या मुझे दिल की बीमारी है या कोई साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम या मनोवैज्ञानिक समस्या आ गई है क्या? जो विचार स्वाभाविक तरीके से अपने आप आता है या जो विचारधारा के रूप में बह रही, उसको हमने एक भंवर बना दिया, जो कतई के रूप में गोल गोल बहने लगता है। हमने इन विचारों को मजबूत कर दिया। अगर हम इन विचारों को सोच नहीं बनाते, यानी कि मुक्त प्रवाह या तरंगों को सोच में बदल दिया है, हम इसमें योगदान करते हैं, इसे स्वयं की इच्छा के बिना बनाते हैं। इसलिए विचार मूल समस्या नहीं है, वह अपने दम पर आता है और खुद भी मर जाता है। पर्याप्त यही है कि हम इन पर सवारी करना बंद कर दें। अगर विचारों को लगातार सोचते रहे तो ये एक विशाल और जटिल रूप ले लेती है और मनुष्य को अत्यधिक कमज़ोर कर देती है। इस प्रकार से कभी-कभी लोगों को जीवन में अपने प्रियजनों की देखभाल करने का अवसर, जैसे उन्हें लगता है कि वह गवा दिया। उन्होंने यह स्पष्ट निर्णय नहीं लिया कि किस डॉक्टर से परामर्श करें और उनके प्रियजनों की मृत्यु हो गई। यह व्यक्ति अपने आप को दोषी समझता है क्योंकि उसको लगता है कि शायद वह सही डॉक्टर से परामर्श करता तो उसका प्रियजन बच सकता था, अगर उसने उचित तरीके से काम किया होता। जो पहले हो चुका है उसका कुछ नहीं किया जा सकता और उसके लिए अपने को दोषी ठहराना ठीक नहीं है।
यह दोषी भावनाएँ अगर आती हैं तो गलत नहीं है, अगर स्वाभाविक रूप से आती हैं। यह केवल एक समस्या तब बनती है जब हम सचेत रूप से इन विचारों को सोच में परिवर्तित करते हैं। कई लोगों को नकारात्मक विचार और अनैतिक यौन इच्छा वाले विचार आते हैं। उनको यह शिकायत रहती है कि इतने अश्लील विचार कैसे उत्पन्न हो सकते हैं। ये भी ख्याल आता है कि इतनी साधना करने के बाद भी इस तरह की भावनाएँ कैसे आ सकती हैं। मन में इस तरह के विचार आने को अपराध मानते हैं, अपने को दोषी ठहराते हैं। वास्तव में ये अनजाने में होता है, भले ही वह एक अवांछनीय विचार है, लेकिन है तो स्वाभाविक ही। हम अपराध बोध का भाव रखना उचित समझते हैं, जस्टिफाई करते हैं। भले ही यह एक अवांछनीय विचार है, लेकिन स्वाभाविक है। यह अपने ज्ञान के बिना स्वयं उत्पन्न होता है। यह न चाहने वाले विचार हैं, अपितु बिल्कुल प्राकृतिक और निर्दोष विचार। यह विचार क्यों आते हैं, ऐसे प्रश्न करना एक कृत्रिम और गणात्मक कार्य है। ये प्राकृतिक गतिविधियों के विरुद्ध है। जो विचार अपने ज्ञान के बिना स्वयं उत्पन्न होते हैं, वह उभरते हैं और उनका दमन अपने आप हो जाता है। जब हम जानबूझकर उसको सोचना शुरू कर देते हैं तो अपने आप को दोषी मानते हैं। केवल यह ही गलत है। हमें सोचने से बचने के लिए संघर्ष करने की आवश्यकता नहीं है। हमें इन विचारों को गंभीरता से नहीं लेना, केवल स्वीकृति भरनी है विचारों के लिए। अगर ये अश्लील विचार भी हैं तब भी ये अपने आप मर जाएँगे। इसका मतलब ये नहीं किया कि इन विचारों की परवाह न करके इनको प्रोत्साहन देना है। सचेत मन से इसकी तरफ योगदान।
यही या इसको सोच कहा जा सकता है। कई लोग बुरी आदतों का शिकार हो जाते हैं और वास्तव में वह इन आदतों से परे आने के लिए संघर्ष करते हैं। वह शराब पीने के जैसे आदि भी हो सकते हैं और इससे बाहर निकलने का खूब परिश्रम भी करते हैं। वह शराब से कुछ दिनों के लिए बच भी सकते हैं, लेकिन उनको फिर ख्याल आएँगे शराब को पीने के लिए। फिर वह सोचेंगे कि क्या होगा अगर मैं शराब पीऊं। वह सोच उनके नर्वस सिस्टम या तंत्रिका प्रणाली को शक्ति देती है और इससे उनकी बुरी आदत शक्तिशाली बन जाती है। जैसे हम इन विचारों को सोच में नहीं बदलें, उनकी तरफ ध्यान न दें, जब तक हम विचारों को सोच में परिवर्तित नहीं करते, बुरी आदतें कमज़ोर पड़नी शुरू हो जाएँगी। अगर हम इन विचारों पर ध्यान देना आरंभ करें तो ये विचार सोच में बदल दें तो क्या होगा? दोनों सोच और विचार हमारे मन से ही शुरू होते हैं। यह कायम तभी रह सकता है अगर हम इसकी नवीनीकृत करें। मान लीजिए कि ये विचारों को सोच में बदल भी दिया, तब भी यह तभी कायम रह सकता है अगर हम बार-बार ऐसा करें। अगर हम इसको पुनर्जीवन देते हैं और अगर न करें तो ये विचारों की तरह इनका भी अपने आप दमन हो जाएगा। क्या ये हमारी ज़िम्मेदारी है कि केवल महान विचार हमारे भीतर उत्पन्न होने चाहिए? नहीं, ऐसी कोई भी ज़िम्मेदारी नहीं है। जो भी विचार उत्पन्न होते हैं वह स्वाभाविक हैं। हालाँकि इसमें कुछ अवांछनीय अनैतिक विचार भी होते हैं। अच्छे और बुरे का वर्गीकरण केवल सोच के ही लिए किया जाना चाहिए, जिनका उपयोग बाहरी कार्य के लिए किया जाता है। हम इनको श्रेष्ठ और हीन के रूप में वर्गीकरण कर सकते हैं। श्रेष्ठ और निम्न ये कर्मों के आधार पर किया जाता है। हमारे कार्य सही और सहायक होने चाहिए समाज के प्रति। वह सोच जो इस प्रकार के कार्य करती है, उनको सुविचार माना जाता है। कई लोग ये शिकायत करते हैं कि उनको रात में नींद नहीं आती। विचार समस्या नहीं है, सोच ही समस्या है। सोच की वजह से हमारी नींद में रुकावट आ जाती है। हमें अपने अनुसार अवांछनीय विचारों के बारे में चिंता करने की आवश्यकता नहीं है। बहुत सारे न चाहने वाले विचार उठते हैं और दमन हो जाते हैं। ये खुद अपने आप संतुलित हो जाएगा। सोच का आना ही मुश्किल बनाता है। सोच की वजह से विचार घूमता है, आसपास और शक्तिशाली बन जाता है। इतना ही काफ़ी है जो लोग बिस्तरे पर लेट जाते हैं और सो नहीं पाते क्योंकि वह सोचना शुरू कर देते हैं। जो कुछ अतीत में हुआ उसके विचार उठते हैं। इसमें कुछ गलत नहीं है, केवल समस्या तब उठती है जब यह सोच में बदल जाती है। वह सोचने की प्रकृति को लगाम दे सकते हैं और अतीत की घटनाएँ हमारे भीतर टकराव पैदा करती हैं। हम इन अतीत के बारे में या अतीत के बारे वाले विचारों का उपयोग करके एक तजुर्बे की तरह इसको इस्तेमाल कर सकते हैं कि हमारे आने वाले कल की क्रियाओं को बेहतर तरीके से कैसे करें। लेकिन जब सोने के लिए पलंग या विस्तार पर या बिस्तर पर लेट जाते हैं तो बाहरी गतिविधियों पर रोक लगानी पड़ेगी, फिर नींद आराम से आ जाएगी। कई लोगों को नकारात्मक विचार आते हैं, जैसे कि मेरा बिजनेस चौपट हो जाएगा, क्या व्यापार विफल हो जाएगा, क्या मुझे नुकसान हो जाएगा, क्या मेरे परिवार वाले अचानक बीमार हो जाएँगे। क्या हमें इन नकारात्मक विचारों को सकारात्मक विचारों में बदलना पड़ेगा? हमें कभी भी हानि नहीं होगी और फायदा ही फायदा होता जाएगा। नहीं, इन सब की ज़रूरत नहीं है अगर हम इन विचारों को स्वाभाविक समझें।
जो विचार हमारे काम के लिए उपयोगी हैं, हमें उनका इस्तेमाल वहीं तक करना चाहिए। अगर ये प्रश्न हमारे सामने आता है कि कार चलाने के लिए किसकी आवश्यकता है, एक ब्रेक की या एक्सेलरेटर की, जिससे गाड़ी की गति तेज हो जाती है? क्या ये संभव है कि हम गाड़ी चलाने के लिए ब्रेक या एक्सेलरेटर की आवश्यकता पड़ती है? क्या हम गाड़ी केवल ब्रेक के साथ चला सकते हैं? लेकिन ऐसा सोचिए कि हम गाड़ी बिना ब्रेक होते हुए चला दें। दोनों चीज़ों की गाड़ी चलाने के लिए आवश्यकता है। एक्सेलरेटर जो सकारात्मक थॉट्स और ब्रेक जैसे नकारात्मक विचार। एक उदाहरण लेते हैं इसको समझने के लिए। जैसे एक व्यक्ति जो खुद का व्यवसाय चलाता है, बिजनेसमैन है, अगर वह केवल सकारात्मक विचारों की धुन में यही सोचता रहे कि व्यवसाय से मुझे मुनाफा ही आता रहेगा और नुकसान बिल्कुल नहीं आएगा, क्या वह अपने करोड़ों का इन्वेस्टमेंट इस सकारात्मक सोच की तरफ मोड़ सकता है? कोई भी अप्रत्याशित नुकसान या अनप्रेसिडेंटेड लॉस उसके व्यवसाय को डुबो सकता है। और अगर उसका एक नकारात्मक ख्याल ही या एक छोटा सा संदेह उसे उतने ही पैसे लगाने के लिए सोच को उकसाता है और व्यवसाय में संभवित नुकसान हो सकता है, ये सोचकर अगर उसके मन में छोटा सा भी संदेह आता है तो वह ध्यान रखता, वह उतने ही पैसे व्यवसाय में लगाता जितनी आवश्यकता थी, पूरी सावधानी से या प्रिकॉशन के साथ। हमारे सारे विचार मनोवैज्ञानिक हैं, उनको सकारात्मक और नकारात्मक का वर्गीकरण नहीं किया जाना चाहिए। व्यवसाय में घाटा होना ये नकारात्मक विचार नहीं है, असलियत में ये एक सकारात्मक विचार है क्योंकि ये इन्वेस्टमेंट के ऊपर नियंत्रण रखता है।
लेकिन इस तरह के विचार कि मैं नकारात्मक विचार कैसे हटाऊं, ये असल में नकारात्मक विचार हैं। क्यों? क्योंकि ना कि ये हमें बाह्य कर्म की ओर काम करने से रोकते हैं, ये विचार हमें ये सोचने को मजबूर कर देते हैं कि हमें ये विचारों को शुद्ध करना चाहिए। हमें विचार के ऊपर तभी ध्यान देना चाहिए कि क्या ये बाहर के काम में सहायता करेंगे। जहाँ तक हमारा मनोवैज्ञानिक साइकोलॉजिकल सिस्टम का सवाल है, उन्हें सकारात्मक या नकारात्मक ये अच्छा बुरा का वर्गीकरण नहीं करना चाहिए। हम सोच को अच्छा या बुरा, निम्न या उच्च तभी वर्गीकरण कर सकते हैं कि ये विचार किस कार्य के लिए इस्तेमाल किए जा सकते हैं। जहाँ तक हमारे साइकोलॉजिकल सिस्टम से ताल्लुक़ रखता है, हमारी कोई ज़िम्मेदारी नहीं है कि इन विचारों को ठीक करें, ना ही हटाने की और ना ही उनको पकड़ के रखने की। सभी विचार प्राकृतिक, आध्यात्मिक और पवित्र हैं। ये बाहरी दुनिया से संबंध रखते हैं। सोच बाह्य कार्यों से जुड़ी होती है। सोच को अच्छा, बुरा, ज़रूरी या जिसकी ज़रूरत ना पड़े, लाभकारी या अलाभकारी, उसकी ज़रूरतों के अनुसार। विचार स्वाभाविक होते हैं और उनको अपने अधीन करना यह आवश्यक नहीं। हम उनको आने और जाने देना चाहिए। जहाँ तक साइकोलॉजिकल एस्पेक्ट से संबंध है या मनोवैज्ञानिक पहलू का संबंध है, हमें उन्हें स्वयं प्रकट होने और गायब होने की अनुमति देनी चाहिए। यह एक दिव्य प्रवाह है। सभी विचार पवित्र हैं। कुछ विचारों को अनुमति देकर और कुछ अकेले को अस्वीकार करके इन विचारों पर एक विकल्प बना रहे हैं। क्या यह गलत है? हमें केवल इस सरल अंतर को समझना चाहिए कि क्या विचार है और क्या सोच है। यदि हम अपने सभी विचारों को पूर्ण स्वतंत्रता देते हैं और उन्हें सोच में परिवर्तित नहीं करते, अंत में, यदि विचार स्वतंत्र है तो आप भी स्वतंत्र हैं। धन्यवाद।